हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को biharimedia की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, बिहार क्लर्क भर्ती परीक्षा में किताब ले जाने की छूट, बारहवीं पास फौरन करे आवेदन। जी हां, बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से निकाली गई क्लर्क भर्ती की परीक्षा में किताब लेकर जाने की इजाजत होगी। बीपीएससी एलडीसी भर्ती परीक्षा के नोटिफिकेशन के मुताबिक लिखित परीक्षा दो चरणों में ली जाएगी। पहला चरण प्रारंभिक परीक्षा और दूसरा मुख्य परीक्षा होगा। प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा दोनों ही ऑब्जेक्टिव टाइप व मल्टीपल चॉइस प्रश्नों के साथ ली जाएगी। प्रारंभिक परीक्षा पुस्तक सहित ली जाएगी। प्रत्येक विषय के लिए एक ही पुस्तक ले जाने की छूट होगी। हाथ से लिखी फोटोकॉपी ले जाने की अनुमति नहीं होगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि लोअर डिविजनल क्लर्क के 24 पदों पर भर्ती के लिए bpsc.bihar.nic.in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि आप 16 अप्रैल तक कर सकते हैं, जिसके लिए शैक्षणिक योग्यता टेन प्लस टू या फिर इंटरमीडिएट पास एवं कंप्यूटर का ज्ञान होना अनिवार्य है। बड़ी खबर, अगले पाँच साल तक बारहवीं पास बेरोजगार युवाओं को मिलेगा स्वयं सहायता भत्ता। जी हां, अगले वित्तीय वर्ष से सालाना सवा लाख नए युवाओं को स्वयं सहायता भत्ता दिए जाने की तैयारी है। इसको लेकर योजना एवं विकास विभाग ने आदेश जारी कर दिया है। इसमें कहा गया है कि मुख्यमंत्री निश्चय स्वयं सहायता भत्ता योजना को पाँच सालों यानी कि 2021 से 2026 तक विस्तारित किया जाता है। पूर्व के नियमों और शर्तों के आधार पर ही लाभार्थियों के खाते में भत्ता का भुगतान किया जाएगा। इस योजना के तहत 20 से 25 वर्ष के आयु के बारहवीं उत्तीर्ण बेरोजगार युवाओं को रोजगार की तलाश में मदद के लिए सहायता भत्ता दिया जाता है। उन्हीं युवाओं को भत्ता दिया जाता है जिन्होंने बारहवीं के बाद की पढ़ाई नहीं की है और अगली कक्षा में नामांकन नहीं लिया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि योजना का लाभ लेने के लिए ऑनलाइन आवेदन लिए जाते हैं। इसके लिए सभी जिलों में जिला निबंधन एवं परामर्श केंद्र बनाए गए हैं। नीतीश की ताकत औंधे मुंह गिरी, तेजस्वी ने सौ शक्तिशाली भारतीयों के लिस्ट में बुरी तरह पछाड़ा। बीते साल बिहार विधानसभा चुनाव में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भले ही सत्ता हासिल करने में सफलता पा ली हो, लेकिन विपक्ष में बैठने के बावजूद नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव उनसे ज्यादा ताकतवर है। यह हम नहीं कह रहे, बल्कि देश के प्रतिष्ठित अंग्रेज अखबार द इंडियन एक्सप्रेस की तरफ से जारी की गई सौ शक्तिशाली भारतीयों की लिस्ट बता रही है।
द इंडियन एक्सप्रेस की तरफ से जिन शक्तिशाली भारतीयों की सूची जारी की गई है उसमें पहले नंबर पर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है, दूसरे नंबर पर उनके सबसे करीबी और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का है। इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर संघ प्रमुख मोहन भागवत है। बात करें राज्य के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की तो नीतीश कुमार इस लिस्ट में अस्सीवें नंबर पर है। और दूसरी तरफ तेजस्वी यादव इस लिस्ट में छिहत्तरवें नंबर पर है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 2019 में नीतीश कुमार इस लिस्ट में अठारहवें नंबर पर थे, जबकि तेजस्वी यादव इस लिस्ट में तिरासीवें नंबर पर थे। तेजस्वी का आरोप, बिहार में लूट और भ्रष्टाचार का बोलबाला, सीएजी का रिपोर्ट का दिया हवाला, कहा शिक्षा की आधी राशि खर्च नहीं होती। जी हां, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने कहा कि बिहार में शिक्षण के छप्पन फीसदी और गैर शिक्षण के सत्तर फीसदी पद खाली है। योजना मद का आधा हिस्सा ही खर्च होता है। आरोप लगाया कि योजना मद की आधी राशि भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ जाता है। तेजस्वी ने आगे कहा कि सीएजी की हर वर्ष की रिपोर्ट भी यही कहती है। समय लगे तो सरकार में बैठे लोगों को चाहिए कि वे विगत दस वर्षों की सीएजी रिपोर्ट खुद पढ़े। क्या नैतिकता और कर्तव्य बोध की तिलांजलि देकर जनता का पैसा लूटने और लुटवाने के लिए सत्ताधारी दल शासन में बना हुआ है। बड़ी खबर, अब बुजुर्गों को सरकारी स्तर पर दिया जाएगा आश्रय, मिलेगी सुविधाएं। जी हां, पूर्वी चंपारण में अब बुजुर्गों को बेसहारा नहीं रहना पड़ेगा, उनकी जिम्मेदारी अब सरकार उठाएगी। इसके लिए सरकारी स्तर पर तैयारी प्रारंभ कर दी गई है। जिले में एक जगह उनके लिए आश्रय स्थल तय करने की दिशा में कार्य हो रहा है। सरकार की सात निश्चय योजना दो के तहत यह सुविधा बुजुर्गों को दी जानी है। प्रारंभिक स्तर पर जिले में एक जगह उनको रखने की व्यवस्था होगी। इसके लिए भूमि को चिन्हित किया जा चुका है। जल्द ही अंतिम मुहर लगने के बाद वृद्धा आश्रम के निर्माण की कार्रवाई प्रारंभ की जाएगी। बताया गया कि इसके लिए तीन एकड़ भूमि की मांग की गई है, लेकिन अगर दो एकड़ भी भूमि मिलती है तो इस आश्रय का प्रारंभ किया जा सकता है। मोतिहारी में शहर के 10 सड़कों को फोरलेन में बदलने की तैयारी, खर्च होंगे एक करोड़। जी हां, अब शहर की सड़कों पर जाम का नजारा नहीं देखने को मिलेगा। जिला प्रशासन की पहल पर शहर के 10 सड़कों को फोरलेन में बदलने की कार्य योजना तैयार कर ली गई है। यह कार्य पथ निर्माण विभाग को कराने की जिम्मेदारी दी गई है। आपको बता दें कि इन सड़कों के निर्माण पर एक अरब तैंतालीस करोड़ पंद्रह लाख निन्यानवे हजार चार सौ इक्यासी रुपये खर्च होंगे। जिन दस सड़कों को फोरलेन में बदला जाएगा उनमें मीना बाजार चौक से पटल चौक वाया जानपुल व स्टेशन, दूसरे में आता है मोतिहार से मधुबनी घाट रोड व गांधी चौक से मिशन चौक, तीसरे में आता है बलुआ चौक से नगर थाना वाया जिला स्कूल, चांदमारी चौक से गांधी चौक वाया नगर थाना। इसके बाद आता है ढाका रोड मोतिहारी से छतौनी चौक कमेटी चौक दो किलोमीटर तक। इसके बाद बरियारपुर बाईपास चौक से एमएस कॉलेज वाया कचहरी, इसके अलावा एमएस कॉलेज से कर्पूरी ठाकुर कॉलेज तक, इसके अलावा जानपुल चौक से कुंवारी देवी चौक, छतौनी थाना से आर्य समाज चौक तक फोरलेन में बदला जाएगा।
होली के बाद प्याज के भाव में आई गिरावट, पंद्रह रुपये किलो पर आया भाव। जी हाँ, राज्य में प्याज के थोक मूल्य में तीन रुपये की ओर गिरावट आई है। अब थोक मूल्य पचास रुपये किलो हो गया है। मंडियों में इसका खुदरा मूल्य बीस रुपये प्रति किलो हो गया है। हालांकि इसके बावजूद कुछ जगहों पर विक्रेता मनमानी कर रहे हैं और प्याज पच्चीस रुपये किलो बेच रहे हैं। आमद बढ़ने के कारण प्याज के भाव में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। अररिया हादसे में आग में झुलसने से छह बच्चों की मौत पर सीएम नीतीश ने जताया शोक, चार चार लाख अनुग्रह अनुदान देने का निर्देश। जी हां, बिहार के अररिया जिले के पलासी थाना क्षेत्र के कबैया गांव मंगलवार की दोपहर घर में आग लगने से छह मासूम के दर्दनाक में एक इस हादसे को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गहरा दुख व्यक्त किया है। मुख्यमंत्री ने मृत बच्चों के परिजनों को चार चार लाख अनुग्रह अनुदान देने का निर्देश दिया है। रेलवे का बड़ा कदम, रात में ट्रेन में नहीं चार्ज कर पाएंगे मोबाइल फोन और लैपटॉप। जी हां, भारतीय रेलवे जल्द ही एक ऐसा फैसला करोड़ों की संख्या में रोजाना ट्रेनों में सफर करने वाले यात्रियों को तगड़ा झटका लग सकता है। दरअसल रेलवे निर्देश जारी कर सकती है कि जिसके तहत रात के समय में यात्रियों को मोबाइल फोन और लैपटॉप चार्जिंग करने की इजाज़त नहीं मिलेगी। कुछ ट्रेनों में आग लगने की घटनाएं सामने आने के बाद रेलवे यह कदम उठाने पर मजबूर हो रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एक रिपोर्ट में रेलवे के एक वरिष्ठ अधिकारी ने दावा किया है कि मोबाइल फोन और अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों को चार्ज करने के लिए उपयोग किए जाने वाले पॉइंट्स को रात ग्यारह बजे से सुबह पाँच बजे तक बंद रखा जाएगा। एक अप्रैल से 45 से अधिक उम्र वालों को लगेगी वैक्सीन, जानिए कहां करवाइए रजिस्ट्रेशन। जी हां, देश में बढ़ते कोरोना वायरस के मामले के एक अप्रैल से 45 साल से अधिक उम्र वाले लोगों का टीकाकरण अभियान शुरू होने जा रहा है। अभी तक 60 साल से अधिक उम्र वाले और बुजुर्ग और 45 साल से ज़्यादा उम्र के लोग जिन्हें गंभीर बीमारियां हैं उन्हें ही टीका लगाया जा रहा था। सरकार ने जल्द से जल्द बड़ी आबादी का टीकाकरण करने के उद्देश्य से हाल ही में यह कदम उठाया है। अब कोई भी शख्स जिसकी उम्र 45 साल से ज़्यादा है वह वैक्सीन की डोज लगवा सकेगा। वैक्सीनेशन के लिए लोग ऑनलाइन भी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं और अस्पताल में भी जाकर टीका लगवा सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिन लोगों की उम्र 45 साल से अधिक है वे दो तरीके से वैक्सीनेशन अभियान में शामिल हो सकते हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने इन दोनों तरीकों के बारे में जानकारी दी है। उन्होंने बताया, कोविन की वेबसाइट CoWIN dot government dot in के जरिए से एडवांस में अपॉइंटमेंट ली जा सकती है। हालांकि अगर आप एडवांस में रजिस्ट्रेशन नहीं करवाना चाहते हैं तो भी आपको दोपहर तीन बजे के बाद अपने नज़दीकी अस्पताल जहां पर कोरोना का टीका लगाया जा रहा है वहां पर जाना होगा, जहां आप वैक्सीन लगवा सकते हैं।
बड़ी खबर, बिहार पंचायत चुनाव में मतदान केंद्र या उसके नजदीक चिल्लाने पर भी होगी कार्रवाई, आयोग ने जारी किया निर्देश। जी हां, बिहार में पंचायत चुनाव के दौरान मतदान की तिथि या तिथियों के दिन मतदान केंद्र या उसके नजदीक चिल्लाने पर कार्रवाई हो सकती है। राज्य निर्वाचन आयोग ने पंचायत चुनाव को लेकर मतदान केंद्र व उसके आसपास शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए मतदान के दिन ये प्रतिबंध लगाए हैं। इसको लेकर आयोग ने दिशा निर्देश भी जारी कर दिया है। आयोग के अनुसार मतदान की तिथि के दिन मतदान केंद्र के भीतर या प्रवेश द्वार पर या उसके पड़ोस में किसी सार्वजनिक या निजी स्थान में विच्छिन्न तरीके से नहीं चिल्लाएगा, जिससे मतदान के लिए केंद्र पर जाने वाले किसी व्यक्ति को क्षोभ हो। ऐसे कार्य से जिससे मतदान केंद्र के कर्तव्य पर अधिकारियों और अन्य व्यक्तियों के कार्य में हस्तक्षेप हो। आयोग के अनुसार मतदान केंद्र के भीतर या प्रवेश द्वार या उसके पड़ोस में मेगाफोन या लाउड स्पीकर जैसा उपकरण का ना तो उपयोग किया जाएगा और ना चलाया जाएगा। अगर ऐसा करते किसी को भी पाया गया तो उस पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी और उसे पुलिस द्वारा गिरफ्तार भी किया जाएगा। बड़ी खबर, दिल्ली कैपिटल के नए कप्तान बने ऋषभ पंत, श्रेयस अय्यर की लेंगे जगह। जी हां, आईपीएल फ्रेंचाइजी दिल्ली कैपिटल ने चोट की वजह से बाहर हुए श्रेयस अय्यर की जगह विकेट कीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत को इस साल आईपीएल 2021 के लिए टीम का नया कप्तान बनाया है। अय्यर इंग्लैंड के खिलाफ वनडे इंटरनेशनल सीरीज के पहले मैच के दौरान चोटिल हो गए थे। अय्यर को अपने कंधे की सर्जरी करानी पड़ेगी, जिसके चलते वह चार पाँच महीने क्रिकेट के मैदान पर वापसी नहीं कर सकेंगे। बिहार में इंटर पास स्टूडेंट को प्रदेश समेत दूसरे राज्यों में ग्रेजुएशन में दाखिल को मिलेगा दो माह का समय। बिहार इंटरमीडिएट का रिजल्ट आ गया, लेकिन छात्रों को स्नातक के नए सत्र की पढ़ाई शुरू करने को तीन महीने इंतजार करना होगा। दरअसल तिलका मांझी भागलपुर यूनिवर्सिटी समेत दूसरे प्रदेशों में स्नातक का सत्र जुलाई से जून तक चलता है। छात्रों के लिए यह एक बेहतर मौका है कि वे इस तीन महीने का बेहतर उपयोग कर सके। 26 मार्च को रिजल्ट आने के बाद अभ्यर्थी अगली कक्षा के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू कर जल्द से जल्द स्नातक में नामांकन करना चाहेंगे। इस तरह छात्रों के पास करीब तीन महीने का अतिरिक्त समय होगा। खबर, राज्य में डेढ़ लाख गाड़ियां सड़कों से होगी बाहर, लागू होगा स्क्रैप पॉलिसी। जी हां, राज्य भर की सड़कों से अगले एक दो माह में पंद्रह से बीस साल पुरानी लगभग डेढ़ लाख गाड़ियां बाहर हो जाएगी। सरकार की ओर से बने नियम के अनुसार पंद्रह साल पुराने व्यावसायिक और बीस साल पुराने निजी गाड़ियों को सड़कों से बाहर किया जाना है। परिवहन विभाग जल्द ही इस संबंध में निर्देश जारी करेगा। अधिकारियों के मुताबिक केंद्र के स्तर पर स्क्रैप पॉलिसी नीति बनाई गई है। इस नीति पर अमल करने की तैयारी बिहार सरकार भी कर रही है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार का प्रथम मैथिली फिल्म कौन सा है। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।